केसा लगेगा अगर मैं आपसे कहूँ कि आज की वीडियो देखने के बाद आपके सरीर के हर एक हिस्से में बहुत बड़े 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 बदलाव आ सकते हैं आपने कहीं सारे डोक्टर्स के मुझ से सुना होगा विटामीन E के फाइदे हैं विटामीन E केपसूल लेने से आपको क्या-क्या फाइदे मिल सकते हैं और ये काम किसे करता हैं बहुत सारी इंटरस्टिंग और नोलेज़ वाली चीज़े आपको इस वीडियो के बाद पता होने वाली हैं ये बाद तो आपको भी पता होगी कि हमारे सरीर को साथ तरह के निउट्रिशन की जरूरत पढ़ती हैं कार्बोहेड्रेट, फेट्स, प्रोटीन, विटामीन, खनीज लवन, पानी और मिनरल्स हर किसी के सरीर में निउट्रिशन की मातरा उनकी उमर और उनके वजन के हिसाब से अलग-अलग होती है आपके सरीर में हो सकता है ज्यादा मातरा में निउट्रिशन हो और मेरे सरीर में इसकी मातरा कम भी हो सकती है इसी तरह हन nutrition का सरीर के अंदर भी अलग-अलग काम होता है या यूँ कहें कि हन nutrition हमारे सरीर में अलग-अलग तरीके से फाइदे पहुचाता है विटामिन E भी एक एसा ही nutrition है विटामिन E बहुत ही फाइदे मन nutrition है हमारी सेहत से लेके हमारी स्किन और हमारी बोडी से लेके हमारे बाल कई प्रोब्लम का एक ही सोलिशन हो सकता है और वो है विटामिन E इसके 16 अलग अलग तरीके के फाइदे हो सकता है सबसे पहले तो ये समझना बहुत जरूरी है कि विटामिन E है क्या अगर आपके मनमे भी ये सवाल है तो इसका जवाब ए कि विटामीन E एक डिसोल वो फेट विटामीन होता है और ये साथ कंपाउund से मिलके बना होता है जिसे साइंस की भसा में अलफा टोको फेरोल कहा जाता है विटामीन E का सबसे पहला फाइदा तो यह है कि इसमें एंटियोकसिडेंट ज़्यादा उसे ठीक भी करता है और यही वज़ा है कि जो लोग आज विटामीन E का इस्तेमाल करते हैं उन्हें जुर्रियां और चेहरे पे सिकन होने की सिकायत बिल्कुल नहीं होती जो लोग विटामीन E को रेगुलर लेते हैं तो उन्हें उनकी बढ़ती उमर में होने वाली इसकिन समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है लेकिन विटामीन E रेगुलर लेने से पहले हमें डोक्टर की साला जरूर लेनी चीए हमारे दिल के लिए भी विटामीन E बहुती फाइदे मंद होता है आज कल वेसे भी बहुत कम उमर के लोगों को भी हट अटेक आने सुरू हो गया क्योंकि हमारा फूट सिस्टम और हमारी लाइप स्टाइल दोनों ही आज के वक्त में बहुती खराब है जिसका ज़्यादा तर असर हमारे दिल पे भी पढ़ता है इसलिए अपने बोडी से ज़्यादा अपने दिल का भी खयाल रखना चीए विटामीन E हमारे हाट के लिए बहुती जरूरी है जो लोग हाई अक्सीडेटिव स्ट्रेस के प्रोब्लम से लड़ रहे होता है या किसी को डाइबीटिस है तो इसे लोगों में हटाटे काने के चंसर सोर बढ़ जाता है लेकिन विटामीन E को लेने से हाट की प्रोब्लम सोल्व होने लगती है डोक्टर्स का भी कहना है कि विटामीन E लेने से हाट की प्रोब्लम 20% तक कम हो जाती है इसलिए अगर किसी को दिल की प्रोब्लम है तो वो विटामीन E ले सकता है लेकिन डोक्टर की सला लेने के बाद विटामीन E से आखों को भी सेहत मिलती है लेकिन अकेले विटामिन E से काम नहीं चलता बलकि विटामिन E के साथ साथ विटामिन C, विटामिन A और जिंक को लेने से आखों में रोशनी अच्छी होती है विटामिन E, Age-Related, Macular, Degeneration यानी AMD के होने वाले साइड इफेक्ट को भी कम करता है विटामिन E को लेने से मोतियाब इनकी कहीं केसेस भी कम हुए हैं हम रोजाना अलग-अलग तरह से मेहनत के काम तो करते ही हैं पर इसलिए हमारे सरीर को भी एनरजी चाहिए होती है सरीर में Immunity Build-Up करने में भी विटामिन E बहुत ज्यादा फाइदे मन्द होता है हम जंका फूट खाखा के बोडी में जो कूडा करकट जमा करते हैं उसे Digest करने में भी विटामिन E बहुत हेल्प करता है Digestive System में होने वाली Swelling को भी दूर किया जा सकता है अब देखे अलजाइमर एक एसी बिमारी जिसमें धीरे धीरे हम अपनी याददास खोने लगते हैं लेकिन अगर विटामिन E को रेगुलरली लिया जाए तो अलजाइमर होने के चांसस कम होने लगते हैं जादा ता डोक्टर भी अलजाइमर का इलाज करते वक्ते विटामिन खाने की सजीसा नहीं देता हैं सिर्फ इतना ही नहीं बलकि ब्रेन फंक्सन के लिए भी विटामिन E बहुत ही जरूरी होता है हमारे सरीर के सबसे सोप्ट और सेंसिटिव चीज होती है हमारी स्कीन इसलिए स्कीन को सोप्ट और ग्लोइंग बनाने के लिए अगर आपने बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट इस्तमाल कर लिए तो आप विटामिन E भी ट्राइ करके देख लो क्योंकि साइड इफेक्ट तो कुछ नहीं है बलकि फाइदे ही फाइदे हैं इसकीन को उपर से चमकाना एक हेल्थी इसकीन रूटीन नहीं बलकि इसकीन को अंदर से भी स्ट्रूंग करना जरूरी होता है जिसमें विटामिन E मदद करता है धूप में बाहर निकलने पे हात जगा रूखा पना जाता है एसा सरीर में नमी के कम होने से होता है अगर चेहरे को नेचूरल मोस्चुराइजर देना है तो विटामिन E लेना सुरू कर दीजिए अपने आप चेहरा ग्लो करने लगेगा विटामिन E रूखी और बेजान इसकीन में भी जान डाल देती है सा विटामिन E से अच्छा कोई और प्रोडक्ट होई नहीं सकता बालों के लिए विटामिन E ये कमरत की तरह है मरेवे बालों को भी विटामिन E जिन्दा कर देता है देखे सराब पिने के कितने नुकसान होता है ये आपको पता होगा सराब से लिवर खराब हो जाता है लेकि को ठीक करने के लिए डोक्टर इलाज और घरिलून उसके सब अपनी अपनी जगा पे है लेकिन विटामिन E का असर अलग तरीके का है और आप देखिए लड़कियां जिने पीरियेट्स में बहुत ज़्यादा दर्द होता है बहुत ज़्यादा पेन होता है उन्हें विटामि विटामिन E को अगर रेगुलर लिया जाए तो मेल फिमेल फर्टिलिटी में भी बहुत ज़्यादा फाइदे मन साबित होता है हमारे वीर यह की क्वालिटी बढ़ती है और ओम की सेहत बनाये रखने में भी विटामिन बहुत ही बेनिफिसियल होता है वैसे तो विटामिन E विटामिन E को नेचुरल तरीके से भी हम पा सकते हैं लेकिन विटामिन E के ज़्यादा फाइदे पाने के लिए विटामिन E के कैपसूल भी लोग लेते हैं विटामिन E को नेचुरल तरीके से लेने के लिए वेजीटेबल ओईल, फ्रूट्स और सबजियों के बीज, ड्र प्राइफ रूट्स और हरी पत्यदार सबजीयों को अपने डाइट में सामिल कर सकते हैं इसके अलावा बादाम, मुंगफली, अक्रोट, सन फ्लोवर के सीट्स, ब्रोकली और पालक जैसी चीजों में विटामीन E भरपूर रोप से मिल जाता है विटामीन E को नेचूरल तरी जैसा कि मैंने आपको सुरू में बताया था कि मल्टी विटामीन हमारी बोडी के लिए बहुत काम की चीज है अगर आपको भी इस तरह की कोई समस्य है तो एक बार डोक्टर के पास जाके आप भी विटामीन E और मल्टी विटामीन ले सकता है तो अगर इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब जरूर कर देना फिर से लोटेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद